हेलो व्यूअर्स, आज हम देखने वाले हैं कक्षा नौवीं की अर्धवार्षिक परीक्षा में, जो कि अभी नवंबर के आखिरी सप्ताह में होने वाली है। अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 नवंबर के आखिरी सप्ताह में होने वाली है। तो उसमें आपके अंग्रेजी विषय में कितना पाठ्यक्रम आने वाला है, ठीक है, अंग्रेजी विषय में आपका कितना कोर्स आएगा, जिससे कि आप अंग्रेजी विषय की अच्छे से तैयारी कर सको अर्धवार्षिक परीक्षा 2021-22 की। तो शुरू करते हैं कक्षा नौवीं अंग्रेजी में कौन सा पाठ्यक्रम आपके आने वाला है, किस भाग में से कितने पार्ट आपके कोर्स में आएंगे, एग्जाम में आएंगे, तो उसको हम देख लेते हैं। तो शुरू करते हैं कक्षा नौवीं का अंग्रेजी। सबसे पहले इसमें आने वाला है ब्रिज कोर्स। हमें पता ही है कि कक्षा नौवीं में ब्रिज कोर्स आता ही है। तो ब्रिज कोर्स आपके त्रैमासिक एग्जाम में भी आया था, अर्धवार्षिक में भी आएगा और वार्षिक एग्जाम में भी आने वाला है ब्रिज कोर्स। तो आपको ब्रिज कोर्स की अच्छे से तैयारी कर लेनी चाहिए। ब्रिज कोर्स यूनिट वन से लेकर यूनिट सिक्स के साथ ग्रामर में दे रखा article, tense and formal letter, तो ये सारा ब्रिज कोर्स में से ही करना है। इसके बाद ब्रिज कोर्स में से यूनिट सेवन से लेकर यूनिट फोर्टीन तक preposition, modals, determiners, informal letter. तो फॉर्मल और इनफॉर्मल दोनों ही लेटर है इंग्लिश में। आर्टिकल है, टेंस है, मॉडल्स, प्रीपोजिशन और डिटर्मिनर्स, ये सारा कोर्स ब्रिज कोर्स का है। ग्रामर भी ब्रिज कोर्स की है, तो ब्रिज कोर्स हमें पूरा ही करना है, ठीक है। ब्रिज कोर्स का पूरा संपूर्ण सिलेबस आएगा इस बार। इसके बाद है इंग्लिश में यूनिट वन, यूनिट वन है आपकी the fun they had, the road not taken, और उसके बाद यूनिट टू में है द साउंड ऑफ म्यूजिक और वाइंड, जो कि पोयम दे रखी है। तो ये दोनों यूनिट, यूनिट वन और यूनिट टू करनी है। उसके बाद यूनिट थ्री है the little girl ran on the roof. Unit, uh, one जो है the lost child, unit two the adventures of Toto, जो कि आपकी जो सेकेंड बुक है उसमें से आने वाले हैं ये। और unit three Iswaran the story teller. इसके बाद ग्रामर में है adverb, use of if and unless. यहाँ तक आपके, अ, दोनों बुक में से बता रखा है आप, तो आपकी इंग्लिश के दोनों बुक में से बना, बता रखा है यहाँ पे, ठीक है। यूनिट वन, यूनिट टू और यूनिट थ्री। इसके बाद मोमेंट्स में से unit one, two and three. इसके बाद है unit four a truly beautiful mind, the lake Ashley of, uh, Innisfree, ठीक है। और unit five the snake and the mirror, a legend of the northland. Unit six है माई चाइल्डहुड, और unit four in, in the kingdom of fools. Unit five the happy prince. Unit six weathering the storm of इरेस्मा रिपोर्ट राइटिंग, ठीक है, रिपोर्ट राइटिंग है। इसके बाद यूनिट सिक्स है no man are foreign, unit seven है packing, the duck and the kangaroo, unit eight है reach for the top on killing a tree, unit seven है the last leaf, unit eight है a house is not a home और डायरेक्ट इनडायरेक्ट स्पीच और वॉइस आपके इंग्लिश के कोर्स में आएंगे। तो ये सारे जो पार्ट है आपके दोनों बुक में से बता रखे हैं, दोनों बुक में से, इंग्लिश की दोनों बुक में से आपको जो यूनिट दे रखी है ये ये तैयार करनी है। इसके साथ ही ग्रामर के ग्रामर भी दे रखी है तो ग्रामर भी आपको करनी है। और इंग्लिश में इसके साथ अनसीन पैसेज, ठीक है, एसे और लेटर्स भी, लेटर्स तो यहाँ दे रखे हैं, वो आपको करने हैं तैयार। तो इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो जल्द ही आने वाले हैं। ब्रिज कोर्स पूरा ही चैनल के प्लेलिस्ट पर उपलब्ध है, आप देख सकते हो। और ब्रिज कोर्स में से यदि आपका कुछ छूट गया तो आप उसे पूरा कर लो और इसके बाद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन किए जाएंगे। तो इसी प्रकार के और वीडियो देखने के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।